दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel what izz next पर। पार करके कलकलडुमा का घना जंगल और घास, हम आ गए थे बर्फीली चोटियों के बहुत ही पास। वहाँ का खूबसूरत नज़ारा देखकर हमारी आंखों के साथ हमारी अंतरात्मा भी संतृप्त हो चुकी थी। एक मशहूर शायर का वो शेर याद आ रहा था कि उस इंतज़ार से क्या गिला जो तेरे दीदार पे ख़त्म हो। शायद ऐसा दृश्य देख ही जहांगीर ने फारसी में कहा होगा, गर फिरदौस बर रुए जमी अस्त, हम अस्तो हम अस्तो हम अस्त।
ओए होए जिंदगी है भाई साहब, मजा आ गया यार, मजा आ गया, मजा आ गया।
भाई जिंदगी की कीमत का यहाँ का पता लगा बेटे, जिंदगी है
कीमत का हमारे अंदर यहाँ का पता चला है। पवार साहब ये वीडियो खास आपके लिए बनाई गई है भाई साहब की हमारे अंदर यार कितनी जिंदगी बच रही, तो वो चीज इतनी दूर चल कर पैदल आके पता लग सका कि हम आगे वाले कितना चीज सके, क्या कर सके इस और इसके अलावा बाकी जन्नत आपने देख ली।
बस वो घोड़े पर बैठ
एक बार दोबारा दिखाओ जन्नत, देख चारों तरफ, चारों तरफ है जो है बर्फ ही बर्फ चारों तरफ, नंदा देवी, काकोरम देवी, सब देवी देवी चारों तरफ है।
वो अगर कोई
मजा आया हो भाई, जन्नत।
मनाली नहीं लेगा हमें तो
हम आगे चले तो एक सैलानी ने हमें बताया,
जाओ तो मजा आएगा।
मजा ही लेने।
हाँ, ऊपर से स्केट करके आओ।
उस सैलानी ने हमें बताया आगे भारी मात्रा में बर्फ़ है और आप स्केटिंग करके लुत्फ़ उठा सकते हो। हमने सोचा चलो ये हुनर भी आजमाते हैं, बर्फ़ में स्केटिंग कर अपनी तशरीफ़ भिगाते हैं। यह बहुत ही रोमांचक था, इसमें बहुत मज़ा आया। प्यार किया तो डरना क्या, और अब भीग ही गई तो करना क्या। अब आगे का नज़ारा इस गीत के द्वारा।
क्या घनेरे ऊंचे ऊंचे पर्वतों के साए हैं, चल के यूं मचल के रंग बदल के हमसे मिलने आए हैं। खुशबू है पहाड़ों की, masti है नजारों की, सबके दिल पे छाया है नशा। अरे ऐसे मुस्कुराती है यूं फिजा बुलाती है, जैसे हो ये मेरी दिलरुबा।
और यहाँ का टेम्परेचर -6 डिग्री चल रहा है और ये पहाड़ों पर बर्फीला तूफान शुरू हो गया है। अब टेम्परेचर तेज़ी से डाउन हो रहा है, ऑक्सीजन भी कम हो रही है, और आज और देखो दोस्तों, अब फिलहाल देखो आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पे जो है अब बर्फ़ का तूफान शुरू हो गया है, मौसम ख़राब होना शुरू हो गया है।
यहाँ पर ऑक्सीजन कम हो रही थी, टेम्परेचर।
21,000 फीट की ऊंचाई पर कंचनजंगा की पहाड़ियों का बर्फ़ ही बर्फ़, चारों तरफ पहाड़ियाँ पहाड़ियाँ, बर्फ़ ही बर्फ़।
एक बंदे को ऑक्सीजन की कमी के कारण नीचे बैठना पड़ गया है और इसको इन्हेलर लेना पड़ रहा है।
कंबल ओढ़ लिया गए थे।
देखो दोस्तों, ये इन्हेलर है, इससे काम चलाना पड़ रहा है।
माइनस टेम्परेचर और ऑक्सीजन की भारी कमी के कारण हमारे एक दोस्त की हालत बेहद ख़राब हो गई थी। हमें लगा अब हमें यहीं से वापस होना पड़ेगा, पर आगे क्या बताएंगे आपको इस सीरीज के अंतिम भाग में। बन रहिए हमारे साथ what izz next पर। धन्यवाद, आदाब, सत श्री अकाल।